नमस्कार, आप देख रहे हैं GOV News. तो दोस्तों, वक्त हो गया है दिन भर की बड़ी खबरों को जानने का। तो उससे पहले अगर आपने अभी तक GOV News को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाकर GOV News को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर दीजिए।
अनुराग कश्यप और तापसी पन्नू के मुंबई स्थित घर पर IT के छापे के बाद सियासत शुरू। अशोक चौहान ने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए लगाया ये बड़ा आरोप। जी हां, बॉलीवुड के डायरेक्टर अनुराग कश्यप और अभिनेत्री तापसी पन्नू मधु मटनेना के घर पर इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने छापा मारा है। कहा जा रहा है कि आयकर विभाग ने यह छापा फैंटम फिल्म की टैक्स चोरी के मामले में किया है। इस पूरे मामले को लेकर अब सियासी पारा गरमाया हुआ है। महाराष्ट्र के पूर्व सीएम और कांग्रेस के नेता अशोक चौहान ने केंद्र सरकार पर निशाना साधते हुए कहा कि केंद्र के खिलाफ बोलने वालों पर दबदबा बनाने का यह तरीका है। आपको बता दें कि फिल्म निर्देशक अनुराग कश्यप और अभिनेत्री तापसी पन्नू की संपत्तियों का आयकर विभाग की छापेमारी पर कांग्रेस नेता अशोक चौहान ने प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि यह देश के लिए कोई नई बात नहीं है। आजकल रोज यह मामला हो गया है कि जो भी केंद्र सरकार के खिलाफ अपनी भूमिका रखता है उस पर दबाव बनाने का यह माध्यम हो गया है। पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव को लेकर प्रशांत किशोर का बड़ा दावा, कहा बंगाल में अगर बीजेपी 100 सीटों से अधिक जीती तो राजनीतिक रणनीति बनाने से संन्यास ले लूंगा। जी हां, पश्चिम बंगाल विधानसभा चुनाव 2021 के मद्देनजर सूबे का सियासी पारा गरमाया हुआ है। बीजेपी और टीएमसी के नेता एक दूसरे पर हमलावर नजर आ रहे हैं। इसी बीच टीएमसी को जीत दिलाने की जिम्मेदारी लेने वाले और रणनीतिकार प्रशांत किशोर ने एक बड़ा दावा किया है, जिससे कि बीजेपी हमलावर हो सकती है। प्रशांत किशोर ने कहा कि बंगाल में Mamta Banerjee की सरकार का बनना तय है। अगर भाजपा बंगाल में 100 सीटों से ज़्यादा जीतती है तो मैं राजनीतिक रणनीति से संन्यास ले लूँगा। आपको बता दें कि प्रशांत किशोर के इस दावे के कई मायने निकाले जा रहे हैं। किशोर ने इंडिया टुडे से बातचीत में कहा कि बीजेपी बंगाल में 100 सीटों का आंकड़ा नहीं पार कर पाएगी। अगर वह ऐसा करती है तो मैं रणनीति बनाने से संन्यास ले लूँगा। राहुल गांधी ने माना 1975 की इमरजेंसी का फैसला था गलत। नवाब मलिक ने बीजेपी और प्रधानमंत्री पर निशाना साधते हुए कहा, वे स्वीकार करें कि गुजरात दंगा था गलत। जी हां, आपको बता दें, देश में 1975 के आपातकाल और दिल्ली और गुजरात दंगों को लेकर समय-समय पर राजनीति होती रहती है। इसी बीच राहुल गांधी ने मंगलवार को माना कि दादी इंदिरा गांधी द्वारा लगाई गई इमरजेंसी यानी आपातकाल गलत था। इसे लेकर अब देश का सियासी पारा गरमाया हुआ है। महाराष्ट्र की उद्धव सरकार में उसकी सहयोगी एनसीपी ने राहुल गांधी के बहाने बीजेपी और प्रधानमंत्री narendra modi पर निशाना साधा है। एनसीपी नेता नवाब मलिक ने कहा कि बीजेपी और प्रधानमंत्री भी स्वीकार करें कि गुजरात दंगा गलत था। एनसीपी नेता नवाब मलिक ने कहा कि राहुल गांधी ने 45 साल बाद स्वीकार किया कि इमरजेंसी का निर्णय गलत था। कांग्रेस ने कहीं न कहीं अपनी गलती को स्वीकारा है। दिल्ली के दंगों पर माफी मांगी। अब भाजपा और प्रधानमंत्री की बारी है कि वे यह स्वीकार करें कि गुजरात दंगा कहीं न कहीं गलत था।
एमसीडी उपचुनाव में बीजेपी को बड़ा झटका, प्रदेश अध्यक्ष आदेश गुप्ता बोले, हार पर मंथन किया जाएगा। जी हां, दिल्ली में नगर निगम के लिए हुए उपचुनाव में आम आदमी पार्टी ने पांच सीटों में चार सीटें जीतने में सफलता मिली है, तो वहीं एक सीट पर कांग्रेस को जीत हासिल हुई है। एमसीडी के उपचुनाव में आम आदमी पार्टी को मिली जीत के बाद पार्टी की तरफ से मिठाइयां बांटने के साथ ही खुशियां मनाई जा रही हैं। तो वहीं इस चुनाव में बीजेपी को करारी हार का मुंह देखना पड़ा। पांच सीटों में बीजेपी के उम्मीदवार एक भी सीट नहीं जीत पाए। तो वहीं एमसीडी उपचुनाव में बीजेपी को मिली करारी हार पर दिल्ली के प्रदेश अध्यक्ष आदेश गुप्ता ने कहा कि हम हार पर मंथन करेंगे। तो वहीं उन्होंने आगे कहा कि जो कमियां शालीमार बाग में रह गई हैं हम उसे सुधारेंगे और 2022 के चुनाव के लिए उतरेंगे। बीजेपी को हार क्यों मिली, हार की वजह पर विचार मंथन किया जाएगा। इन उपचुनाव को इस नज़रिए से नहीं देखना चाहिए कि ये दिल्ली के 2022 चुनाव का सेमीफाइनल है। यूपी की योगी सरकार के कामों का असर, चार वर्षों में उत्तर प्रदेश बना देश की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था। जी हां, यूपी की बीजेपी सरकार लगातार अपने फैसलों को लेकर खासा चर्चा में है। सीएम योगी आदित्यनाथ विधानसभा में कई मुद्दों पर बेबाकी से अपनी राय रखते हैं। इसी बीच उत्तर प्रदेश की योगी सरकार के कामों का असर अब दिखने लगा है। मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बताया कि चार वर्षों में उत्तर प्रदेश देश की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है। आपको बता दें कि यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने कहा कि 2015-16 में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस में उत्तर प्रदेश चौदहवें स्थान पर था, आज दूसरे स्थान पर है। 2015-16 में देश की पांचवी अर्थव्यवस्था था और दस दशमलव नौ शून्य लाख करोड़ कुल जीडीपी थी। चार वर्षों में यूपी देश की दूसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बन गया है और जीडीपी इक्कीस दशमलव सात तीन लाख करोड़ रुपए हो गई है।